नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, हमारे व्यूअर्स के कल से कमेंट्स आ रहे हैं टाटा स्टील के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के ऊपर एक वीडियो बनाए कि कैसे रह सकते हैं नंबर्स। तो मैं ये पूरा प्रीव्यू लेके आया हूं आप सभी के साथ, रिजल्ट्स कैसे रह सकते हैं और आपको इन रिजल्ट्स को कैसे वॉच करना है। देखिए, मैक्सिमम सबसे बड़ी गलती जो है ना, जो पब्लिक करती है रिजल्ट्स को देखते हुए, वो दो तरीके से करती है। पहला, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे चेक करते हैं, दूसरा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे चेक करते हैं। लेकिन जो मैटर करता है वो ये नहीं करता कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर कैसे आए, ईयर ऑन ईयर कैसे आए हैं। ट्रस्ट मी दोस्तों, आपको शायद मैक्सिमम इन्फ्लुएंसर जो मेरी तरह यूट्यूबर हैं वो सिर्फ quarter on quarter basis, year on year basis पे बताते हैं। फर्क सिर्फ इतना है, <clears throat> वो बीएसई की साइट पे जाते हैं, वहां से कंपनी के स्टेटमेंट में जाके पीडीएफ पे जाके रिजल्ट्स ओपन करते हैं। रिजल्ट्स में जब आप किसी की बैलेंस शीट में रिजल्ट्स देखोगे तो रिजल्ट्स में आपको क्या दिखेगा? जब रिजल्ट्स देखोगे तो रिजल्ट्स में सिंपल सी आपको दिखेगा कि लास्ट क्वार्टर कंपनी ने इतना परफॉर्मेंस दी थी, लास्ट ईयर कंपनी ने इस क्वार्टर में इतनी परफॉर्मेंस दी थी, इस क्वार्टर इतनी परफॉर्मेंस दी है, यहां पे ये एक्सपेंस है, यहां पे ये इनकम है, profit before tax, profit after tax, earning per share, पूरा सब कुछ दिखेगा। लेकिन नहीं दिखेगा तो एक चीज, और वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, वो क्या है? मार्केट की एक्सपेक्टेशंस, जो कि वो कंपनी का मैटर नहीं है। मार्केट का क्या अनुमान लगा रहा है ये चेक करने के लिए आपको मार्केट में ही चेक करना पड़ेगा। तो मैं आपसे हमेशा ये कहता हूं कि जब भी आप किसी कंपनी के नंबर देखो तो पहले ये देखो क्या मार्केट कुछ अनुमान लगा रहा है उन नंबर्स पे। अगर मार्केट का कोई भी अनुमान है तो उस एस्टिमेट से कंपेयर करो आप नंबर्स को। Quarter on quarter, year on year basis पे मत करो, क्योंकि बाजार हम सबसे ज्यादा स्मार्ट है। अगर बाजार, फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपसे बोलूं दिवाली के क्वार्टर में, सॉरी, दिवाली का जब मंथ होता है तो एशियन पेंट्स के नंबर हायर साइड पे आने हैं, बाजार को पता है, तो वो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट क्वार्टर में जो नंबर्स की एक्सपेक्टेशंस है वो ज्यादा की रखेगा बाजार से। फॉर एग्जांपल, कोई ऐसी चीज जो विंटर्स में यूज होती है और समर्स में नहीं होती, फॉर एग्जांपल वोल्टास ले लीजिए या सिम्फनी का स्टॉक ले लीजिए, तो इनसे दिसंबर या फिर मार्च के क्वार्टर में एक्सपेक्टेशन ज्यादा नहीं करेगा बाजार, समझ रहे हो ना आप बात को। लेकिन वहीं जुलाई के क्वार्टर में अच्छी खासी एक्सपेक्टेशंस रहेंगी क्योंकि भाई उनका सीजन है। तो ये सारी चीजें आपके लिए मैटर करती हैं। अब आप किसी स्टॉक का जो गर्मी में काम करता है उसमें उसके काम को आप दिसंबर में कंपेयर कर रहे हो तो कोई मैच ही नहीं बनेगा, तो उसको year on year basis, quarter on quarter basis वो मैटर नहीं करता, ज्यादा मैटर करता है बाजार के एक्सपेक्टेशंस। और बाजार हर किसी शेयर पे अपनी एक्सपेक्टेशंस नहीं रखता, यानी एनालिस्ट की क्या राय है वो देख लो, है तो ठीक, नहीं है तो quarter on quarter, year on year देखो, बस सिंपल।
अभी टाटा स्टील जैसा दिग्गज मार्केट की काफी सारी कवरेज रहती है इस स्टॉक पे, तो इस स्टॉक पे तो भाई मार्केट का अनुमान पूरा पूरा है। तो मार्केट क्या लेके चल रहा है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। और लास्ट क्वार्टर कंपनी ने कैसी परफॉर्मेंस दी थी और सितंबर के जो कि लास्ट ईयर के हिसाब से आप ईयर ऑन ईयर कंपेयर करोगे वो कैसा था वो भी आपको बता देता हूं, और उन सब के सामने बाजार की एक्सपेक्टेशन क्या है वो बताता हूं। तो सबसे पहले जून क्वार्टर में कंपनी ने 7,700 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट करा, बहुत बढ़िया। सितंबर में लगभग 12,500 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट करा था। कितना? 12,500 करोड़। और अभी जून में 7,700 करोड़। अब क्या नंबर आना चाहिए? आप लोग सोचोगे भाई 8,000 करोड़ का नंबर आए तो नंबर अच्छे हैं क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जंप, लेकिन ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है। मैं बता दूं बाजार का अनुमान है कि लगभग प्रॉफिट 66% गिरकर आएगा। 66% क्वार्टर ऑन क्वार्टर नहीं, ईयर ऑन ईयर। और लास्ट ईयर कंपनी का प्रॉफिट था 12,000 करोड़ के समथिंग का, 12,500 करोड़ का। तो मार्केट मान के चल रहा है कि कंपनी इस बार 4,100 करोड़ के पास का प्रॉफिट पोस्ट करेगी। कितना? चार हजार सौ, इकतालीस सौ बोल देते हैं हम, 4,100 करोड़ के प्रॉफिट का अनुमान है बाजार का। अब अगर बाजार 4,500, 5,000 कोई भी नंबर पेश करता है प्रॉफिट का टाटा स्टील 31 अक्टूबर को, तो ये नंबर्स होंगे अच्छे। फिर हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिर रहा है, ईयर ऑन गिर रहा है, उससे मतलब नहीं है, क्योंकि मार्केट की एक्सपेक्टेशन है 4,200 करोड़ के मान के चलते हैं हम राउंड फिगर में, और उससे अच्छी आ गई तो नंबर्स अच्छे, और अगर प्रॉफिट आ गया 4,000 करोड़ या उससे भी नीचे तो ये नंबर्स खराब है। ठीक है, सिर्फ ये चेक करना है। मैं आपको एक नंबर दे रहा हूं 4,200 करोड़। अगर प्रॉफिट 4,200 करोड़ से ऊपर आए तो नंबर अच्छे, नीचे आए तो नंबर खराब। Quarter on quarter year on year छोड़ दो, सिंपल सी बात है। आगे बढ़े, रेवेन्यू की बात करें तो मार्केट का अनुमान है 4% रेवेन्यू बढ़ के आ सकते हैं, 60,000 करोड़ से बढ़कर 62,700 करोड़ के करीब आने चाहिए। चलिए नेक्स्ट चीज आपके साथ मैं कंपेयर करूं तो मार्जिन्स मार्केट का अनुमान कुछ इस प्रकार का है कि मार्जिन्स जो है लगभग कंपनी के 27 परसेंट से घटकर जो मार्जिन्स हैं, हो सकता है ये स्टॉक आपको एक्चुअली मेरे फोन में क्या है कि इस तरीके से देखना पड़ेगा मुझे, ट्वेंटी परसेंट, अ, ट्वेंटी सेवन परसेंट से घटकर मार्जिन्स 15% के समथिंग आ सकते हैं। कितने? 27% से घटकर 15%, इनफैक्ट fifteen point six, sixteen percent का एस्टिमेट है ऑलमोस्ट। अगर मार्जिन 16% से नीचे रहते हैं तो नंबर्स खराब, ऊपर आते हैं तो नंबर्स अच्छे। ठीक है, 27% से घट रहे हैं उससे मैटर नहीं है। सेकेंड थिंग, अगर एबिटा कामकाजी मुनाफे की बात करें तो लगभग 40% से गिरता हुआ दिखेगा ये आपको। आप राउंड फिगर में 9,900 ले लीजिए, इसके नीचे आता है तो खराब, इसके ऊपर आता है तो अच्छा। होप आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। उसके बाद रिएक्शन देखते हैं। और वैसे टाटा स्टील जैसा स्टॉक अपने नंबर्स पे रिएक्ट नहीं करता है, ये भी मैं आपको बता दूं। जैसे जेएसडब्ल्यू स्टील ने नहीं करा वैसे ही टाटा स्टील भी नहीं करेगा जहां तक लगता है, क्योंकि ये स्टॉक मैंने पिछले 3-4 क्वार्टर में देखा है, अच्छे नंबर्स के बाद भी ऊपर नहीं गए, तो खराब नंबर्स आ रहे हैं तो भी नीचे नहीं जाने चाहिए। नंबर्स पे रिएक्शन कम आता है इन स्टॉक्स का। होप आपको सब कुछ क्लियरली समझा पाया हूं मैं। Thank you so much for watching this video. Have a great day.